जय माता दी। नवरात्र की शुरुआत हो चुकी है और नवरात्र के दिनों में दुर्गा सप्तशती या देवी भागवत पुराण में बताया गया है कि नवरात्रि का महापर्व सांसारिक कामनाओं की पूर्ति करने वाला है। और नवरात्र के जो नौ दिन होते हैं, इसमें देवी माँ की साधना से सभी प्रकार की सांसारिक कामनाएँ पूरी होती है। और माँ की साधना से यश बढ़ता है, सम्मान बढ़ता है, धन आता है, आपका बल बढ़ता है, आरोग्य की प्राप्ति होती है। और इन तमाम चीज़ों के लिए अलग-अलग मंत्र भी दुर्गा सप्तशती में बताए गए हैं। लेकिन आज हम आपको आपके जीवन की खुशियों को बढ़ाने के लिए, धन प्राप्ति के लिए एक ऐसा मंत्र बताएंगे जो नवरात्र में आप नौ के नौ दिन या जितने ही दिन बचे हुए हैं, रोज सुबह स्नान वगैरह करके आप कम से कम ग्यारह बार, पाँच बार जरूर जप करें, क्योंकि इन मंत्रों का नियमित जप करने से धन संपत्ति बढ़ती है, धन संपदा की प्राप्ति होती है और साथ ही माँ की पूजा के बाद इस मंत्र को जपने से आपकी समस्त इच्छाएं भी पूरी हो जाती है। तो मंत्र के बारे में दुर्गा सप्तशती में आता है कि धन संबंधी समस्याओं को समाप्त करने के लिए, जीवन में प्रसन्नता की प्राप्ति के लिए, आर्थिक समस्याओं से मुक्ति के लिए, कर्जों से राहत मिलने के लिए इन तमाम मंत्रों का आपको जप करना है। वैसे तो दुर्गा सप्तशती की विधिवत पूजा अर्चना करने के बाद ही नवरात्र में माँ दुर्गा की आप, चूँकि यहाँ पर देखिए माँ का जो मंत्र है ना, वो बहुत ही कल्याणकारी माना गया है और माँ के मंत्र में गरीबी नष्ट करने वाला, जो दरिद्रता है उसका नाश करने वाला एक चमत्कारिक शक्ति होता है जो जीवन में धन धान्य को बढ़ाता है और इस मंत्र को जप करने से ऐश्वर्य बढ़ता है। कहने का तात्पर्य, आप जितना भी इस मंत्र के बारे में आप अच्छा सोचोगे उससे कहीं ज़्यादा इसमें गुण छिपे हैं। तो दुर्गा सप्तशती में बताया गया है कि यह मंत्र जीवन की समस्त समस्याओं से मुक्ति दिलाने वाला है। आप चाहें तो रोज इस मंत्र का जप कम से कम एक सौ आठ भी बार कर सकते हैं। तो इस मंत्र को में बहुत सारे राज छिपे हैं, लेकिन इस ये मंत्र आखिर है कौन सा? देखिए, ये मंत्र सबसे पहली बात तो जीवन के हर परेशानियों से मुक्ति दिलाने वाला मंत्र है। तो और वो मंत्र है सुख समृद्धि के साथ मुक्ति पाने के लिए देवी का यह मंत्र है। विधेहि देवि कल्याणं विधेहि विपुलां श्रियं रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। एक बार फिर से सुन ले। विधेहि देहि कल्याणं विधेहि विपुलां श्रियं रूपं देहि जयं देहि यशो देहि द्विषो जहि। नवरात्र में हर रोज इस मंत्र का जप करें, सुख समृद्धि का आशीर्वाद मिलेगा, आपस में प्रेम रहेगा और समस्याएं समाप्त हो जाएंगी। धन्यवाद।